Hello my dear students, welcome to IIT JAM chemistry YouTube channel. Students, आज हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे organic spectroscopy का, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम दिया गया ये आपको iit jam 2017 में पूछा गया है। इस तरह के प्रॉब्लम आने का चांसेस बहुत ज़्यादा बनता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बच्चों को कंफ्यूज करता है, बट बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है। अगर आपको फॉर्मूला इसका पता है ना, एक सेकेंड मतलब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। लेकिन आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ठीक है। तो पूछा गया an at an operating frequency of 350 megahertz, the shift in hertz of resonance from TMS tetramethylsilane of a proton with chemical shift of 2 ppm is. पहली बात आपको ppm क्या होता है, chemical shift का यूनिट होता है, हर्ट्ज आपका coupling constant होता है, एंड 350 मेगाहर्ट्ज आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ ये इंस्ट्रूमेंट का फ्रीक्वेंसी दिया गया, ठीक है। तो ये सब दिया गया, आप कंफ्यूज हो जाओगे क्या है कैसे, लेकिन मैं आपको जब बताऊंगा ना, आप वीडियो कंप्लीट देखोगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। नाउ पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं chemical shift और coupling constant होता क्या है। मुझे पता है बहुत लोगों को पता है, बट हम लोग थोड़ा सा अपना एक मिनट लेके इसको सॉल्व, इसको भी क्लियर कर लेते हैं, coupling constant और केमिकल, chemical shift में डिफरेंस क्या है, ठीक है। chemical shift में बोला जाता है the difference between the two adjacent peaks in a multiplet in terms of ppm, in terms of ppm is known as chemical shift. मतलब जब आप यहाँ पे एक ये पीक है, एक क्या है ये पीक है और एक ये पीक है, ठीक है। दो एडजेसेंट पीक के बीच में जो डिफरेंस होता है, जो डिस्टेंस का डिफरेंस होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, chemical shift बोलते हैं, chemical shift बोलते हैं, ठीक है। बट अब coupling constant क्या होता है, coupling constant एक ही पीक में, एक ही मल्टीप्लेट, मल्टीप्लेट पीक में जो ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, और आप बोलोगे सर क्या दो ही लाइन करना, नहीं, आप यहाँ से ये भी ले सकते हो, आप यहाँ से ये भी ले सकते हो, मतलब एक ही पीक में बोला है ना, difference between the two peaks in multiplets, multiplets में ही दो, दो मतलब डिफरेंस है टू पिक्स का, उसको बोलते हैं हर्ट्ज और उसको बोलते हैं coupling constant. किससे डिनोट, इसका यूनिट क्या होता है, हर्ट्ज में लेते हैं इसको, coupling constant, जो कि जे से यहाँ पे डिनोट करते हैं, ठीक है। और कप, इसका, इसका पीपीएम आपका इससे डिनोट करते हैं डेल्टा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा coupling constant, ये chemical shift और coupling constant के बारे में इंफॉर्मेशन। अब जो हमारे पास प्रॉब्लम पूछा गया था जो iit jam 2017 में आया, तो उस तरह के प्रॉब्लम देखो, ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद है कि आपको pyq का सिर्फ आंसर ना बताया जाए, आसपास जो भी है फॉर्मूला या कॉन्सेप्ट वो सब आपको मैं बताऊं, ठीक है। नाउ पहला है देखो, कभी-कभी डेल्टा निकालने का एक ये पूछ देता कि कभी आपको न्यू ऑफ सैंपल मतलब फ्रीक्वेंसी सैंपल का दे देगा, तो उसके लिए क्या फॉर्मूला है, सैंपल का माइनस न्यू ऑफ रेफरेंस, ठीक है, nu of reference divide by nu of instrument, nu of instrument मैं आपको बताता हूँ, बस एक मिनट रुकना, ठीक है। न्यू ऑफ इंस्ट्रूमेंट इंटू टेन के पावर सिक्स। तो जब आपको ना प्रॉब्लम में कभी सैंपल का ये दे दे, फ्रीक्वेंसी दे दे, रेफरेंस का फ्रीक्वेंसी दे दे, इंस्ट्रूमेंट का फ्रीक्वेंसी दे दे, तब आपको अगर केमिकल से पूछता है, केमिकल से पूछेगा तो क्या करोगे, new sample minus new reference, ये आपका सब रहेगा हर्ट्स में रहेगा, ठीक है, हर्ट्स में, हर्ट्स में, ठीक है। तो आपका ये भी हर्ट्स में रहेगा। तो आप क्या करोगे इसको, आ, तब आप क्या करोगे, टेन पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर, मल्टीप्लाई करके ये डेल्टा निकाल सकते हो। अब सेकेंड बात आता है सर कि ये तो प्रॉब्लम आपने बता दी इस तरह के आ जाएंगे, बट अभी जो प्रॉब्लम है उसका क्या, तो उसका ये देखो सबसे बेहतरीन फॉर्मूला बताता हूँ आपको। ये एक लाइन का फॉर्मूला है, डेल्टा बराबर हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स। अब आप बोलोगे सर कुछ मल्टीप्लाई करना है टेन के पावर सिक्स या यूनिट कन्वर्जन हर्ट्स हर्ट्स करना है, कुछ भी नहीं करना है। ये देखो डेल्टा बराबर हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स। डेल्टा क्या आपका, डेल्टा आपका यहाँ पे chemical shift है जो कि पीपीएम में आता है। इसका यूनिट जो आएगा आप सॉल्व करोगे अगर इस फॉर्मूला से हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स, तो डेल्टा आपका पीपीएम में आएगा। ये आपका ये हर्ट्स जो होता है coupling constant होता है, जे से डिनोट करते हैं, और मेगा हर्ट्स तो आपको पता है फ्रीक्वेंसी ऑफ इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट का ये फ्रीक्वेंसी दिया है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब ये मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि आपको सिर्फ ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, डेल्टा बराबर हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स। ये तो बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, कुछ भी यूनिट कन्वर्जन मत करने बैठना कि हाँ हर्ट्स को चेंज करो मेगा हर्ट्स में, ऐसा कुछ भी नहीं करना आपको। जब आप डेल्टा बराबर हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स लिखते हो, आप जो जो डेल्टा पीपीएम आएगा, ये हर्ट्स आपका coupling constant, ये आपका इंस्ट्रूमेंट का, ठीक है ना। ये तो हो गया आपको फॉर्मूला, मतलब इर्द गिर्द कभी आएगा, ये देखो 2017 पूछा है ना, तो आने, आगे आने का चांसेस बहुत बनता है इस पर, ठीक है, क्योंकि ये, ये नेट में गेट में भी पूछे जाते हैं इस प्रॉब्लम को, तो आप समझ सकते हो क्या इसका ये है, इंपॉर्टेंस है। नाउ अब मैं आपको डायरेक्ट प्रॉब्लम पे ले जाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम हमारे, हमें यहाँ पे iit jam 2017 में पूछा गया था, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ बोला है कि an at an operating frequency of 350 megahertz, मतलब आपको मेगाहर्ट्ज मिल गया। देखो एक तो करने का तरीका बताता हूँ, डेल्टा बराबर हर्ट्स अपॉन मेगाहर्ट्ज, ठीक है, तो आपको मेगाहर्ट्ज मिल गया, चलो ठीक है। द शिफ्ट इन हर्ट्स, आपको हर्ट्स पूछा है, रेजोनेंस फ्रॉम टीएमएस, ऐसा आपको डराने के लिए दिया है, ठीक है। Resonance from TMS of a proton with chemical shift of 2 ppm, आपको यहाँ पे डेल्टा की वैल्यू 2 ppm मिल गया, मतलब डायरेक्ट हर्ट्स निकाल सकते हो, मतलब आप हर्ट्स की वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया आपको करने का तरीका। अब देखो कैसे करते हैं इसको। गिवन क्या है आपको यहाँ पे मैंने बता दिया कि आपको 350 मेगाहर्ट्ज दिया है, मतलब इंस्ट्रूमेंट का आपको जो फ्रीक्वेंसी है वो दिया है, इंस्ट्रूमेंट का जो फ्रीक्वेंसी है कितना दिया है यहाँ पे 350 मेगाहर्ट्ज। आप कन्वर्ट मत करने बैठना, यही मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, ठीक है। और आपको यहाँ पे coupling constant, मतलब coupling constant पूछा है, coupling constant मतलब जे की वैल्यू आपकी पूछा है यहाँ पे, ठीक है। coupling constant जे की वैल्यू होता है जो कि हर्ट्स में होता है, यह तो आपको पता ही है, ठीक है। ये आपसे पूछा है। और आपको क्या दिया है, chemical shift दिया है, chemical shift दिया है आपको यहाँ पे Two P P M. Chemical shift आपको कितना दिया है, डेल्टा से डिनोट करते हैं, डेल्टा से यहाँ पे डिनोट करते हैं, उसका होता है टू पी पी एम, ये आपको ये गिवन है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, डायरेक्ट मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया ना, आग बंद करके उसको यूज करना, हर्ट्स अपॉन मेगाहर्ट्ज यूज कर लिया, ठीक है। अब जो जो वैल्यू दी आपको पुट करना है यहाँ पे, आपको क्या पूछा है यहाँ पे, हर्ट्स मतलब जे पूछा है, ठीक है। तो हर्ट्स बराबर, हर्ट्स बराबर डायरेक्ट कर रहा हूँ आपके लिए, हर्ट्स बराबर डेल्टा इंटू मेगा हर्ट्स, ठीक है। आपको देखो डेल्टा दिया है क्या, हाँ दिया है two P P M. Mega hertz दिया है क्या, हाँ दिया है three fifty three fifty mega hertz. Simple सा इसको मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, सेवन हंड्रेड आएगा, सेवन हंड्रेड आपका हर्ट्स आ रहा है। तो ये जो आपका आंसर है, देखो एनईटी कितना आपको घुमावदार पूछा था लेकिन डराने वाला, लेकिन बहुत सिंपल। अगर आपको ये फॉर्मूला पता था हर्ट्स अपॉन मेगा हर्ट्स, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट सेवन हंड्रेड लिख देना, कोई डरना नहीं, फुल मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आपका ये वीडियो खत्म होता है। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहिए और एंजॉय करते रहिए। Thank you so much.